तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम hiren hariyani है और आप देख रहे हैं live sound tutorial. एक ऐसा टॉपिक आज भी हमने चुना है, हम सारे प्रॉब्लम्स की जड़ में जाना चाहते हैं और हम आपको बताना चाहते हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों होता है, कैसे होता है, ताकि आप खुद समझ पाए, चाहे Mixer कोई भी हो, किसी भी कंपनी का हो। तो आज ये टॉपिक है कि मॉनिटर में सिंगर की आवाज पीछे से क्यों सुनाई देती है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि सिंगर बोलता है मेरी आवाज पीछे पीछे मुझे सुनाई दे रही है, बाद में सुनाई दे रही है, तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, हम मॉनिटर को पहले समझते हैं, सेपरेट मॉनिटर ऑक्सिलरी को, और बाद में इसकी जड़ तक जाते हैं। देखिए, एक होता है अपना एल आर का मेन वॉल्यूम जो इस तरह से बढ़ता है, ठीक है। एक होता है अपना मॉनिटर का वॉल्यूम जो भी इस तरह से बढ़ा या घटा सकते हैं। अभी ज्यादातर हम इस सब को बैलेंस रखते हैं, लेकिन जब हम इसमें एको डालते हैं, इफेक्ट, तो एल आर का इको भी अलग रहता है, सेपरेट रहता है, और मॉनिटर का इको भी सेपरेट रहता है। तो मॉनिटर का जो इफेक्ट है वो आपने यहां इतना खोला है 75%, और मॉनिटर में हमने माइक खोला है 50%। तो इससे क्या होगा कि आपका जो इफेक्ट आएगा वो ज्यादा आएगा और मॉनिटर में ज्यादा आएगा, और यहां पे उसका वॉइस होगा उससे कम, यानी इफेक्ट यहां सिग्नल फेंकेगा और उसकी मेन आवाज यहां नीचे से यहां से शुरू होगी। तो ये एक अप्राकृतिक सी फीलिंग आती है सिंगर को जब वो गाते हैं कि मेरी आवाज पीछे सुनाई दे रही। तो पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि लेफ्ट राइट का और मॉनिटर का जो वॉल्यूम होता है वो अलग होता है। वैसे ही लेफ्ट राइट में भी इफेक्ट का वॉल्यूम अलग होता है हर एक Mixer में, और मॉनिटर का भी इफेक्ट का वॉल्यूम अलग होता है। तो जब वॉल्यूम मॉनिटर में इफेक्ट का ज्यादा हो और मेन वॉल्यूम जो हमने मॉनिटर में दिया है वो सिंगर का कम हो, यानी सिंगर का वॉल्यूम हमने कम खोला है लेकिन इफेक्ट का ज्यादा खोल दिया है, तब भी ऐसा होता है। क्यों होता है उसको थोड़ी बारीकी से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ऐसा क्यों होता है। पीछे से आवाज क्यों सुनाई दे रही है, ज्यादा सुनाई देनी चाहिए, पहला तर्क होगा। तो देखिए, एक सिग्नल क्रिएट करता है कुछ भी, ऐसे अपना गाने का सिग्नल है, ये बन रहा है जैसे सेंटर लाइन में। अभी इफेक्ट खुद में कोई आवाज नहीं होता, इको में कोई अपनी आवाज नहीं होती, जैसे कोई डिले है या रिवर्ब है, तो इसको हम सिग्नल बोलते हैं जो मेन सिंगर का है, ये बन रहा है।
अभी इफेक्ट में वही चीज में क्या होता है, इफेक्ट उसी में जाता है जब उसको कोई सिग्नल मिले, यानी वो इस आवाज से पहले अपने आप को नहीं बना सकता इको। जब इसमें कोई भी आवाज जाएगी, चाहे वह तबले की हो, गाने की हो, या बोलने की हो, खांसने की हो, या गिरने की हो, या कुछ भी आवाज उसमें जाएगी, उसको वो इफेक्ट चढ़ाएगा, लगाएगा। तो होगा ऐसे कि सिंगर का ये सिग्नल खाली जाएगा, इसमें प्रोसेस करके माइक्रो सेकंड के बाद फिर इफेक्ट ऑपरेट होगी। वो हर बार ऐसे ही होगा, हर एक सिग्नल में वो बाद में ही प्रोसेस कर पाएगा, क्योंकि इफेक्ट उसी सिग्नल में जा सकता है जिसमें कुछ आवाज बनी है। अगर नहीं आवाज बनी है तो एको नहीं जाएगा। इस वजह से हमें सिंगर को लगता है कि थोड़ा सा मेरा आवाज पीछे पीछे डिले मुझे आ रहा है, तो आपको समझना है कि इस प्रॉब्लम की जड़ ये है कि आपको, आपने सिंगर का जो माइक है वो ऑक्सिलरी में कम रखा है और इफेक्ट का जो लेवल है वो ऑक्सिलरी में सिंगर से भी ज्यादा रख दिया है, उसी कारण ये प्रॉब्लम होती है। और कभी-कभी हमें क्या ख्याल रखना चाहिए, जब कोई एनालॉग मिक्सर हम ऑपरेट करते हैं, डिजिटल में काफी कम हो सकता है, तो उसमें हम बटन के नॉब पर हम जाते हैं। जैसे ये हो गया जीरो वन टू थ्री, ऐसे नॉब होते हैं कुछ भी। तो इसमें क्या होता है, काफी पुराने जो एनालॉग है, तीन चार साल, आठ साल, दस साल हो गए, उसमें जब आपने नॉब को रखा है सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट आपने रखा, लेकिन नॉब का ये जो कार्बन है उसके बिगड़ने के कारण वो एक्चुअल होता है यहाँ। तो कभी-कभी हमें ये भी देखना चाहिए कि अगर नॉब का वैल्यू सही है दोनों में, फिर भी आवाज वहां पे ज्यादा पीछे से आ रही है, तो आपका नॉब खराब है, आपका जो वॉल्यूम हुआ है वो खराब है, आपको उसको कम या ज्यादा करना होगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि नॉब को, जैसे ये नॉब है और ये सेंटर पकड़ लीजिए कुछ भी, और हमने यहां रखा तो धीरे आवाज आएगी, और यहां रखा तो पूरा का पूरा यहां तक का सौ हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम दे देता है। तो ये पुराने मिक्सर में भी ऐसा प्रॉब्लम होता है, इसके वजह से भी इफेक्ट में हमें पीछे से आवाज आ रही है, ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। ये तो ज्यादा में या पर कम, अगर सिंगर में भी हम आपने देखा कि इसको तो सेवेंटी परसेंट डाला है, लेकिन अगर फेडर उसका खराब है, उसका नॉब खराब है, तो वो एक्चुअल में चालीस परसेंट होगा, लेकिन आपको लगेगा सेवेंटी परसेंट खोला है। तो हर बार आपने और हमने ऑपरेट करते हुए ये देखना है कि अपने कानों की बात सुननी है, हमें नॉब के पॉइंट को देख के कैलकुलेट करना हर बार हम सही नहीं हो सकते, तो ये भी हमें देखना चाहिए। आशा करता हूं आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा। भारत माता की जय।